हर साल कुछ ऐसी फ़िल्में रिलीज़ होती हैं जो सिर्फ़ हीरो के नाम पे या फिर मोटी जेब वाले प्रोड्यूसर के पैसों के दम पर नहीं, बल्कि जोरदार कहानी और अलग हटके कंटेंट की वजह से लोगों का दिल जीत लेती हैं। तो बस आज का वीडियो ऐसी ही दस अंडररेटेड फ़िल्मों के बारे में है, जिनकी वजह से 2020 का इंडियन सिनेमा कुछ खतरनाक स्पीड ब्रेकर से गुजरने के बावजूद आपके मन में थोड़ी सी इज़्ज़त बचा पाया। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Deeksha, welcome to filmi Indian. जून में रिलीज़ हुई चमन बहार एक पान वाले भैया की कहानी है, जो शहर के शोर शराबे से कोसों दूर एक खाली सुनसान रोड पर अपनी दुकान सजा के दिन भर कस्टमर्स का इंतज़ार करते रहते हैं। लेकिन ग्राहक तो छोड़िए, इनको एक नई पड़ोसी मिल जाती हैं, जो शहर में आए एक बड़े सरकारी अफसर की बेटी हैं, जिनके पीछे पूरा शहर लट्टू होकर इस सुनसान रोड को भी ताजमहल के बराबर मशहूर कर देता है। अब पान वाले भैया दुकान के मुनाफे से मस्त कमाई करेंगे या फिर खुद लड़की के इश्क में गिरफ़्तार होके ये नकली आशिकों की छुट्टी करके अपने धंधे को लात मार देंगे। जवाब आपको netflix की दुकान पे मिलेगा। सितंबर में रिलीज़ हुई कार्गो एक अजीबोगरीब स्पेसशिप की कहानी है, जहाँ पे धरती पे मरने के बाद इंसान को नए जन्म में भेजना है या नहीं, इस बात का फैसला किया जाता है। दरअसल एक राक्षस यहाँ पे पूरी ज़िंदगी का हिसाब किताब निकालते हैं। आप इनको मॉडर्न यमराज बुला सकते हो, बस कपड़े थोड़े से बदल गए हैं। फिर शिप में असिस्टेंट मैडम प्रकट होती हैं, जो यमराज सर की जीवन मृत्यु वाले खेल की तरफ़ पूरी सोच बदल कर रख देती हैं। क्या वाकई मौत के बाद सब खत्म हो जाता है या फिर ठीक इसके उल्टा ये एक नई शुरुआत है? डरिए मत, जवाब ढूँढने के लिए स्पेस में नहीं जाना पड़ेगा। टीवी खोलिए, netflix चालू कर लीजिए। जुलाई में रिलीज़ हुई लूट केस एक सच्ची मोहब्बत की कहानी है, जिसमें हीरो हमारे गरीब किस्मत के मारे एक चमचमाते लाल सुंदर सूटकेस, जो कि इस कहानी की हीरोइन है, उनके इश्क में अपने होश गवा देते हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि इस हीरोइन के आशिकों की लिस्ट बहुत लंबी है, जिसमें सबसे ऊपर एक सन की दिमाग नेताजी हैं, जो किसी भी कीमत पे सूटकेस को वापस पाना चाहते हैं। बस यहाँ से पैसा, पावर, पॉलिटिक्स और पुलिस इन चारों के बीच में मुलाकात और मुक्कालात का खेल शुरू हो जाता है। क्या लास्ट में हीरो हीरोइन को बचा पाएँगे? Hotstar पे जाइए, आप खुद जान जाएँगे। जून में रिलीज़ हुई चिंटू का बर्थडे इराक में फंसे एक इंडियन परिवार की कहानी है, जो अपने छोटे बेटे चिंटू का सिक्स बर्थडे पूरे जोश के साथ हँसी खुशी मनाने की प्लानिंग कर चुके हैं। लेकिन पार्टी में जब दो अमेरिकन सोल्जर्स अपनी बंदूकों के साथ मेहमान बनके शामिल हो जाते हैं तो बर्थडे का हँसी गाने वाला जश्न रोने, चिल्लाने और चीखने में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि बंदूक के निशाने पे खुद चिंटू के पापा हैं। क्या लगता है जिसको ज़िंदगी का सबसे बेस्ट दिन होना चाहिए, वो चिंटू के लिए सबसे बुरी याद बन के रह जाएगा? जवाब आपको जी फाइव पे मिलेगा। अक्टूबर में रिलीज़ हुई तैश दोस्ती और दुश्मनी दोनों के बीच चलने वाले एक तगड़े कॉम्पिटिशन की कहानी है। दो जिगरी दोस्त हैं जो एक रंगीन शादी के नशे में शहर की सबसे खतरनाक क्रिमिनल फैमिली से पंगा ले लेते हैं। इसके बाद फ़िल्म में मौत का सिलसिला शुरू हो जाता है, जिसमें शादी के बाराती से लेकर दूल्हा दुल्हन हर किसी के सिर पे मौत की तलवार लटकने लगती है। क्या वाकई शादी अपने ग्रैंड फिनाले तक पहुँच पाएगी या फिर अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर्स बदले में अंधे होकर शादी को खून से लाल कर देंगे? पहेली सुलझानी है तो जी फाइव पे जाइए। जून में रिलीज़ हुई भोसले एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर की कहानी है जिनकी इज्जत पूरा डिपार्टमेंट करता है, लेकिन इस बात से ये बिल्कुल अनजान है कि ब्रेन ट्यूमर नाम की एक खतरनाक बीमारी बहुत जल्द इनकी लाइफ में फुल स्टॉप लगाने वाली है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब भोसले एक गरीब लड़की की इज्जत बचाने को शहर के सबसे खतरनाक लोगों से पंगा ले लेते हैं, जिसमें एक दिल दहलाने वाला मर्डर पूरे शहर को हिलाकर रख देता है। क्या मुंबई पे सिर्फ उनका हक है जो वहाँ पैदा हुए हैं, या फिर सपनों के शहर में घर बसाने का मौका सबको बराबर मिलना चाहिए? SonyLIV पे फिल्म देखिए और खुद फैसला कर लीजिए। सितंबर में रिलीज हुई हलाहल एक मेडिकल स्टूडेंट की मौत को फोकस में डालती है, जो बाहर से तो एक सुसाइड की शक्ल ओढ़ चुका है, लेकिन अंदर कुछ ऐसे डार्क सीक्रेट्स छुपे हुए हैं जिनका डायरेक्ट कनेक्शन देश को चलाने वाले कुछ पावरफुल लोगों से जुड़ा हुआ है। एक लाचार कमजोर बाप को इंसाफ दिलाने की जिम्मेदारी एक चालाक पुलिस इंस्पेक्टर अपने कंधों पे उठाते हैं, जो वैसे तो लोगों की जेब से पैसे निकालने को मशहूर हैं, लेकिन इस बार मामला राइट या रॉन्ग का है। ईमानदारी या फिर ताकत, दोनों में से कौन किस पे भारी पड़ेगा? क्या एक अकेला पुलिस ऑफिसर पूरे डिपार्टमेंट के खिलाफ इंसाफ की लड़ाई जीत सकता है? जवाब आपको इरोस now पे मिलेगा। अगस्त में रिलीज हुई परीक्षा एक मामूली से रिक्शा वाले की कहानी है जो अपने बेटे को अपनी तरह ना बनाकर उसको शहर के सबसे बड़े स्कूल में पढ़ाने का सपना सजा लेता है। चलो पैसों की कमी तो पूरी हो भी जाएगी, लेकिन सोसाइटी में एक रिक्शे वाले के बेटे के साथ लोग अपने बच्चों को पढ़ाना कभी एक्सेप्ट कर पाएंगे? और सबसे बड़ी बात, ये पैसों की कमी भरने के लिए अगर एक ईमानदार इंसान को अपना सेल्फ रिस्पेक्ट दाव पे लगाकर लोगों के घर में चोर डाकू बनकर डाका डालना पड़े तो कितना सही कितना गलत। जी फाइव पे फिल्म देखिए और खुद फैसला करिए। अगस्त में रिलीज हुई राम सिंह चार्ली सर्कस के एक आर्टिस्ट को फोकस में डालती है जो बचपन से हजारों लोगों की तालियां पाने के लिए हर रात अपने सुख दुख को किनारे करके खुद का मजाक उड़ाकर अपने परिवार का पेट पालता है। लेकिन जिंदगी बदलती है जब तेज दौड़ती दुनिया में सर्कस का वजूद धीरे धीरे खत्म होने लगता है और आर्टिस्ट की दुकान पे हमेशा हमेशा के लिए ताला लग जाता है। कभी सोचा है ये जान को दाव पे लगाकर होश उड़ाने वाले स्टंटबाज अगर इनसे इनका प्लेटफॉर्म छीन लिया जाए तो दूसरा काम ये क्या करेंगे? क्या जिंदगी में सबको दूसरा मौका मिलता है? जवाब आपको SonyLIV पे मिलेगा। नवंबर में रिलीज हुई welcome home शहर से दूर एक सुनसान इलाके में अकेले खड़े हुए डरावने घर की कहानी है, जिसमें अंदर जाने का फैसला तो आपके हाथों में है, लेकिन बाहर निकलने का फैसला घर में रहने वाले इंसान करते हैं। लेकिन इनको हल्के में मत लेना, ये सिर्फ नाम के इंसान है, काम जानवर से भी ज्यादा खतरनाक। कुछ ऐसे कारनामे जो आपके शरीर को अंदर से नोच सकते हैं। यकीन मानिए इंडियन सिनेमा में आपने welcome home जैसी कोई दूसरी फिल्म नहीं देखी होगी। बस वार्निंग दे देती हूँ कि कमजोर दिल वाले लोग या फिर घर पे अकेले सोने वाले लोग इस फिल्म से दूरी बनाइएगा। फिल्म आपको SonyLIV पे मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी वो दस फिल्में जिनको अगर आपने दो हज़ार बीस में गलती से मिस कर दिया है तो अपनी गलती फटाफट सुधारिए, वरना बाद में पछताने से क्या होगा जब आपके दोस्त आपसे पहले इनको देख लेंगे। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.